अब देखते हैं पंजाब में इम्पोर्टेंट म्यूज़ियम कौन कौन से हैं। Maharaja Ranjit Singh museum Amritsar, Anglo Sikh war memorial, Anglo Sikh war memorial है Firozpur, Sanghol museum Fatehgarh Sahib, Sanghol archaeological museum. Rural museum है Punjab agricultural university Ludhiana, government museum Hoshiarpur, Guru Tegh Bahadur stadium museum Anandpur Sahib, Guru Tegh Bahadur museum Anandpur Sahib, museum of armoury and chandelier, museum of armoury and chandelier ये है किला मुबारक पटियाला। दो किला मुबारक हैं, एक पटियाला में एक भटिंडा में, तो दोनों में आपको कंफ्यूज नहीं होना है। Museum of armoury and chandelier है Qila Mubarak Patiala. Sports museum national institute of sports Patiala. Art gallery Sheesh Mahal Patiala. Important किले देखते हैं। गोविंदगढ़ का किला है अमृतसर, किला मुबारक भटिंडा, भटिंडा के एकदम हार्ट ऑफ द सिटी में, और एक किला मुबारक पटियाला में भी है। आनंदपुर साहिब फोर्ट ये है रूपनगर। फिलौर का किला है Ludhiana. Shahpur Kandi fort Pathankot. Archaeological sites देखते हैं पंजाब में कौन कौन सी हैं। संघोल, फतेहगढ़ साहिब और रोपड़। रोपड़ में जो हड़प्पा कल्चर था, इंडस वैली सिविलाइजेशन के अंदर आपने हड़प्पा जरूर सुना होगा, जो इंडस वैली सिविलाइजेशन यानी सिंधु घाटी सभ्यता थी, उसके जो कुछ नमूने हैं, एविडेंस हैं, वो रोपड़ में मिले। और धौल बाहा है होशियारपुर में। ये सारी हैं आर्कियोलॉजिकल साइट्स जहां पर पुरातत्व विभाग ने कुछ पुरानी चीज़ों की खोज की। पंजाबी लिटरेचर, पंजाबी साहित्य के जनक यानी फादर ऑफ पंजाबी लिटरेचर बोलते हैं बाबा फरीद को। बाबा फरीद, ख्वाजा फरीदुद्दीन मसूद गंज शाखार यानी बाबा फरीद। पंजाबी किस्से देखते हैं। हीर रांझा, वारिस शाह, सोनी महिवाल, फजल शाह, मिर्ज़ा साहिबा, हाफिज बरखुरदार, शशि पुन्नू, शाह हुसैन और पूरण भगत कदरिया।
पंज तख्त अकाल तख्त साहिब अमृतसर, ये सबसे पुराना तख्त है, पंज तख्त। तख्त श्री दमदमा साहिब तलवंडी, गुरु की काशी तलवंडी। तख्त श्री केशगढ़ साहिब अनंतपुर साहिब। तख्त श्री हजूर साहिब नांदेड़ महाराष्ट्र। तख्त श्री पटना साहिब पटना बिहार। तख्त श्री हुजूर साहिब और तख्त श्री पटना साहिब ये बनवाए थे महाराजा रंजीत सिंह जी ने। तो बाबा बंदा सिंह बहादुर जी, इनका ओरिजिनल नाम था लक्ष्मण देव, ये फ्रॉम रजौरी जम्मू से थे। पॉपुलर नाम था इनका माधो सिंह। इनके और भी नाम हैं, इनको बंदा बैरागी गुरु गोबिंद सिंह जी भी कहते हैं और बंदा सिंह बहादुर इनका नाम है जो, जो चर, चर्चित है चर्चित है वो करवाई फारूक सियार ने। इनका जो एग्जीक्यूशन था वो फारूक सियार ने करवाया। और बैटल ऑफ छापार चिरी बंदा बहादुर सिंह जी और वज़ीर खान के बीच में हुई, इन्होंने वज़ीर खान को हराया। Banda Singh developed the village of Mukhlisgarh and made it his capital and then renamed the city to Lohgarh. बंदा बाबा बंदा सिंह बहादुर जी ने मुखलिसगढ़ का जो गांव है उसे डेवलप किया और बाद में उसका नाम रख दिया लोहगढ़। महाराजा रंजीत सिंह जी की बात करते हैं। इनका जन्म हुआ गजरांवाला टाउन में जो पाकिस्तान में है। इनके महाराजा का टाइटल इन्हें मिला 12 अप्रैल 1801 में और ट्रीटी ऑफ अमृतसर इन्होंने साइन की 1809 में। ये सिख एम्पायर के पहले राजा थे और जो ट्रीटी साइन हुई वो मेटकाल्फ और रंजीत सिंह जी के बीच में हुई। महाराजा रंजीत सिंह जी ने जमन शाह दुर्रानी को बैटल ऑफ अमृतसर में हराया 1797 में, बैटल ऑफ गुजरात 1997 और बैटल ऑफ अमृतसर 1798।